Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां लोकसभा चुनाव के चौथे चरण का मतदान जिले के उजियारपुर लोकसभा क्षेत्र व समस्तीपुर लोकसभा क्षेत्र में सोमवार 13 मई को शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हो गया। इस दौरान अहले सुबह सात बजे से ही मतदान केंद्र पर बड़े बुजुर्ग महिला मतदाता कतारबद्ध होकर मतदान करते नजर आए। इस दौरान युवा मतदाताओं ने भी रोजगार के नाम पर अपने मताधिकार का जमकर प्रयोग किया। इस दौरान कई मतदान केंद्रों पर देर शाम तक मतदाताओं की लंबी कतारें भी लगी रही, जहां शाम पाँच बजे के बाद कतार में खड़े वोटरों की गिनती कर क्रम संख्या का उपयोग करते हुए मतदान कराया गया। आपको बता दें कि धूप के कड़े तेवर को देखते हुए सोमवार तेरह मई की सुबह सात बजे से ही मतदान केंद्रों पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच मतदान प्रारंभ हो गया था। इस दौरान सभी मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की लंबी कतारें लग गई थी। जैसे जैसे समय बीता जा रहा था, मतदाताओं का उत्साह और भी बढ़ता ही जा रहा था। इस दौरान उम्मीदवारों के कुछ पोलिंग एजेंट भी घूम घूम कर वोटरों को उनके घर से निकालकर मतदान केंद्र तक ले जाते दिखे। इस दौरान महिला मतदाताओं ने भी जमकर अपने मत का प्रयोग किया। इस दौरान जिला मुख्यालय के महिला कॉलेज स्थित मतदान केंद्र को दुल्हन की तरह सजाया गया था। इस मतदान केंद्र पर आकर्षक साज सजा के साथ सेल्फी पॉइंट भी बनाया गया था, जहां मतदाता मतदान के बाद अपने मोबाइल से सेल्फी भी लेते नजर आए। इस दौरान लोकतंत्र को मजबूत करने में बुजुर्ग और दिव्यांगों ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, जिसका जीता जागता उदाहरण उजियारपुर लोकसभा क्षेत्र के बूथ संख्या छियानवे पर देखने को मिला, जहां अपने बच्चों का भविष्य चुनने वाले उम्मीदवार को अपना वोट देने आई पिचानवे वर्षीय एक बुजुर्ग महिला दिखाई दी। इसी तरह सरायरंजन विधानसभा क्षेत्र के भी एक मतदान केंद्र पर एक सौ एक वर्षीय एक बुजुर्ग महिला मतदान करने पहुंची, जहां चलने में असमर्थ मतदाता अपने परिजनों के साथ मतदान केंद्रों तक पहुंचे और अपने मताधिकार का प्रयोग किया। मतदान कर उन्होंने ऐसे लोगों के लिए नजीर पेश किया, जाए सही सलामत रहते हुए भी वोट डालने में आलस कर रहे थे। उजियारपुर लोकसभा क्षेत्र के लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत स्थित उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय लखनीपुर महेशपट्टी गंगा सागर पोखर के बूथ संख्या छियानवे पर अपने मत का प्रयोग करने पहुंची पिचानवे वर्षीय सरयुज्ञा देवी का कहना है कि वे चलने में असमर्थ हैं, फिर भी वे अपने प्रपौत्री को साथ लेकर मतदान करने पहुंची हैं, ताकि एक सशक्त सरकार के गठन में वे अपना योगदान कर सकें। इस दौरान जिले में लोकसभा चुनाव को लेकर मतदान केंद्रों पर जवान पूरी तरह मुस्तैद रहे। प्रशासनिक स्तर पर मतदान केंद्रों पर सुरक्षा बलों के साथ साथ पदाधिकारियों को भी तैनात किया गया था। मतदान केंद्र के अंदर सिर्फ़ मतदाताओं और चुनाव कार्य में लगाए गए पदाधिकारियों को ही जाने की अनुमति थी। इस दौरान पुलिस प्रशासन के अधिकारी स्वयं हालात पर नज़र बनाए हुए थे, जबकि पुलिस के गश्ती दल क्षेत्र में विधि व्यवस्था की निगरानी कर रहे थे। वहीं बंगरा थाना अध्यक्ष मनीषा कुमारी, नगर थाना अध्यक्ष आशुतोष कुमार व मुफस्सिल थाना अध्यक्ष पिंकी प्रसाद ने अपने अपने थाना क्षेत्र के विभिन्न मतदान केंद्रों का जायजा भी लिया। मतदान में स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। साथ ही लोकतंत्र को मज़बूत बनाने के लिए लोगों से मतदान करने का भी अपील किया। शहर से सटे राजकीय मध्य विद्यालय अनुसूचित जाति टोल कर्पूरी ग्राम के मतदान केंद्र संख्या चौसठ पर सुबह सुबह स्थानीय राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर ने अपनी पुत्री डॉक्टर स्नेहा और अमृता कुमारी के साथ कतार में खड़े होकर मताधिकार का प्रयोग किया। इस दौरान राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर ने कहा कि मताधिकार सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है। सभी मतदाताओं को अपने अधिकार का प्रयोग करते हुए मतदान अवश्य करना चाहिए। हमने लोकतंत्र को मज़बूत बनाने के लिए और अच्छी सरकार बनाने के लिए अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। इस दौरान स्थानीय विधायक अख्तरुल इस्लाम शाहीन ने भी अपने मताधिकार का प्रयोग करते हुए अन्य लोगों से भी अपने मताधिकार का प्रयोग का अपील किया। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
अपने मताधिकार का उपयोग किया है। आप तमाम जिलावासी, खासकर समस्तीपुर लोकसभा और उजियारपुर लोकसभा वासियों से अनुरोध है कि आप भी अपने मताधिकार का प्रयोग करें और इंडिया गठबंधन को जिताने का काम करें।
ये मेरा पहला वोटिंग है। मैंने फ़र्स्ट टाइम वोट किया, आज मैं पहली बार वोट डाली हूँ। और मैंने एक ऐसे कैंडिडेट को चुना है जो हमारे शहर के लिए आगे काम करेगा। और प्लीज़ आप लोग भी जाके वोटिंग करें, घर घर से निकले और अपने मत को, अपने मतदान को अपना भारी बल दीजिए और आगे बढ़ाइए अपने समाज को, ठीक है? और ये वोटिंग आपका हक है, अधिकार है, तो इसको ना छोड़े, अपने घरों से निकले, वोट करने जाए, जहाँ भी आपका बूथ है अपने लोगों से मिले और अपने समाज को आगे बढ़ाए। मैंने अभी हालाँकि ज़्यादातर बेरोज़गार लोग हैं, हमारे घरों में ठीक से बिजलियाँ नहीं जा रही है, सड़क अच्छे नहीं है, गांव की स्थिति ऐसी नहीं है जो लोग ठीक से चल पाए। मतलब मैं यही सब मुद्दों को रख के किसी एक ऐसे कैंडिडेट को चुनी हूँ कि जो हमारे समस्तीपुर को इन सारी परेशानियों से दूर कर दे।
कित मतलब परेशानी हो रही है। डीएम साहब ने कहा था कि हर बूथ पर धूप से बचने के लिए और वर्षा पानी से बचने के लिए सारा व्यवस्था किया गया। क्या आपको दिखाई दे रहा है कहीं भी? पीने का पानी भी नहीं है।
नहीं है छः नंबर में नहीं।